आज की बैग बनाने के लिए हमने ये शर्ट पीस लिया है। ये हमने दो फैब्रिक के पीसेस कटिंग किए हैं। बेल्ट के लिए इसका मेजरमेंट है चार इंच बाय पंद्रह इंच। यहाँ आप क्विल्ट करके भी ऐसी बैग बना सकते हैं। देखिए ऐसे हमने ये दोनों बेल्ट बनाए हैं और बेल्ट बनाने के बाद दो फैब्रिक के पीसेस हमने लिए सोलह इंच बाय सोलह इंच। यहाँ सेंटर का मार्क किया, सेंटर से 2.5 इंचेस 2.5 इंचेस मार्क किया है। ऐसा ही मार्क हमने यहाँ किया। जो दूसरा पीस, दो पीस हमने लिए हैं, यहाँ पर भी हमने मार्क किया। उसमें से हम एक पीस लेंगे, इसके ऊपर हम बेल्ट जोड़ेंगे ऐसे। इसके बाद ये हमने दो पीसेस लिए हैं, दो इंच बाय चौदह इंचेस और ये सत्रह इंचेस की हमने zipper ली है। जिप की सीधी साइड हम कपड़े की सीधी साइड के ऊपर ऐसे रखेंगे और यहाँ से हमने सवा इंच का मार्क किया। यहाँ से हम सवा इंच का मार्क करेंगे और ये zipper हम यहाँ तक ही जोड़ेंगे। यहाँ तक इसके ऊपर हम सिलाई करेंगे। देखिए ये हमने यहाँ तक सिलाई की, यहाँ तक इतना हमने छोड़ा है। इसके बाद ये हम ऐसे नीचे की साइड में करेंगे, यहाँ हम टॉप स्टिच करेंगे और ये जो फोल्ड की हुई साइड हम ये zipper साइड में हमें रखना है और यहाँ आगे तक हम सिलाई करेंगे। देखिए हमने ऐसे टॉप स्टिच किया और ये होने के बाद ये दूसरी पट्टी हमने ली है, यहाँ से सवा इंच का मार्क किया और ये सीधी साइड हम इसके ऊपर ऐसे रखेंगे, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे और ये जो सवा इंच का मार्क है ये हम इसे ऊपर की साइड या हम बैक साइड में भी लेते हैं, यहाँ तक हम सिलाई करेंगे, यहाँ तक लॉक करेंगे। देखिए ये होने के बाद हम ऐसे ही टॉप स्टिच और यहाँ आने के बाद ये zipper हम साइड में रखेंगे, ये फोल्ड ऐसे ही यहाँ आगे तक सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे हमने ये दोनों पीस बनाए हैं। इसके बाद ये पीस हमने लिया जिसके ऊपर हमने बेल्ट जॉइन किया था। ये दो पीसेस हैं, उसमें से हम एक पीस लेंगे। देखिए इसके ऊपर हम यहाँ एक इंच का हम मार्क करेंगे। देखिए यहाँ से आधा इंच, यहाँ से आधा इंच, एक इंच का हम हमने मार्क किया, आधा आधा इंच। ऐसे ही हमने हम यहाँ मार्क करेंगे।
आधा आधे आधे इंच का। देखिए, इसके बाद ये हमने zipper का पीस लिया है। यहाँ आधे इंच का मार्क है, यहाँ आधे इंच का मार्क है। इसके ऊपर हम यहाँ ये zipper का पार्ट रखेंगे और यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। देखिए, ऐसे हमने सिलाई की यहाँ से यहाँ तक। इसके बाद ये हम अंदर की साइड में ऐसे करते हैं और यहाँ पर भी हम ये जो फोल्ड है ये यहाँ तक हम फोल्ड करेंगे, ये ऐसे, और इसके ऊपर हम यहाँ से सिलाई करेंगे। देखिए, यहाँ से यहाँ से हम सिलाई करेंगे। देखिए, यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ से हमने सिलाई की यहाँ तक। ये दूसरा पीस हमने लिया, यहाँ पर भी हमने आधे आधे इंच का मार्क किया है दोनों साइड में, दोनों साइड में, और ये पीस हम ऐसे जोड़ेंगे। देखिए, ये सीधी साइड है और ये सीधी साइड है, इसके ऊपर जोड़ेंगे। ये जो एक इंच का मार्क है वहाँ हम रखेंगे, ऐसे ही यहाँ, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। देखिए, ऐसे हमने सिलाई की, दोनों साइड में एक एक इंच छोड़ा। इसके बाद ऐसे ही ये बेल्ट हम ऊपर रखेंगे। यहाँ आप क्विल्ट किया हुआ पीस भी ले सकते हैं ऐसी बैग बनाने के लिए। देखिए, ऐसे ये अंदर हमने फोल्ड किया, यहाँ से हम सिलाई करेंगे, ऐसे यहाँ से यहाँ तक बेल्ट ऊपर की साइड में रखेंगे। देखिए, इसके बाद ये ज़िप हम सेपरेट करेंगे। ये हमने एक फैब्रिक का पीस लिया है, पाँच इंच बाय 45 इंच। यहाँ से हमने एक फोल्ड किया, यहाँ से हमने एक फोल्ड किया, यहाँ हम सिलाई करेंगे। ऐसे हमने सिलाई की। इसके बाद ये हमने एक पीस लिया है, ये सेपरेट किया था, ये हमने साइड में रखा। यहाँ से 2.5 इंचेस का हम मार्क करेंगे। देखिए, 2.5 इंचेस का हमने मार्क किया और ये जो ये फोल्ड की हुई साइड अंदर हम ऐसे रखेंगे, ये सीधी साइड है। और ये जो 2.5 इंचेस का मार्क किया है इसके ऊपर हम अंदर रखेंगे, एक इंच हम अंदर की साइड में रखेंगे। ये थोड़ा सा मार्क मैं अंदर करती हूँ ऐसे। देखिए, ये zipper हमने नीचे रखी, ये आधे इंच का एक मार्क है, वहाँ हमने एक फोल्ड किया, दूसरा फोल्ड इसके ऊपर। यहाँ मैं क्लिप लगा देती हूँ और ये इसके अंदर जाएगा।
इसके बाद ये जो 2.5 इंचेस का मार्क है उसके ऊपर हमने ये रखा और ये हम ऐसे ही इसके ऊपर सिलाई करेंगे। जो फोल्ड करते करते ही हम इसके ऊपर सिलाई करेंगे। आधे इंच का फोल्ड और जो दूसरा फोल्ड इसके ऊपर आएगा। देखिए ऐसे हमने यहाँ एक इंच तक, एक इंच तक हमने छोड़ा है, यहाँ आके हमने लॉक किया। इसके बाद ये हम ऐसे टर्न करेंगे। देखिए ऐसे हमने एक इंच तक, एक इंच की स्पेस हमने छोड़ी है। देखिए यहाँ आने के बाद यहाँ हमने फोल्ड किया, यहाँ से फोल्ड किया ऐसे, और यहाँ से हम सिलाई करेंगे। और जैसे हमने ये कॉर्नर बनाया है वैसे ही ये कॉर्नर बनाएंगे। देखिए ऐसे हमने ये दोनों कॉर्नर्स बनाए हैं। और ये होने के बाद यहाँ तक हमने सिलाई की और यहाँ से हमने 2.5 इंचेस का मार्क किया, जैसे हमने यहाँ किया था 2.5 इंचेस का मार्क। और ये हम फैब्रिक यहाँ से यहाँ तक ये जो मार्क है उससे हम एक इंच ज़्यादा लेंगे। देखिए यहाँ तक ये यहाँ से हम एक इंच ज़्यादा लेंगे। ऐसे फोल्ड करती हूँ और ये एक्स्ट्रा फैब्रिक हम पहले कटिंग करेंगे। कटिंग होने के बाद ऐसे हमने फोल्ड किया और ये फोल्ड किया और ये हम यहाँ तक रखेंगे। ये ये हम पहले यहाँ सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ हमने सिलाई की, इसके बाद ये यहाँ हम रखेंगे, ये एक फोल्ड, ये दूसरा फोल्ड, ये ऊपर तक हम यहाँ तक सिलाई करेंगे। ये ऐसे अंदर आएगा, zipper हम साइड में रखेंगे, ये अंदर जाएगा और इसके ऊपर ये सिलाई आएगी। देखिए ऐसे हमने यहाँ की सिलाई की। यहाँ आप देख सकते हैं कितना फिनिशिंग से, कितनी फिनिशिंग से ये साइड हमारी जॉइंट हुई है। और ऐसा ही ये दूसरा पीस हम जोड़ेंगे ऐसे, ये फोल्ड, ये जैसे किया है वैसे ही ये फोल्ड करके जॉइन करेंगे। यहाँ मैं एक बार दिखा देती हूँ। यहाँ से ये दूसरी साइड है, यहाँ से 2.5 इंचेस का मार्क किया, एक फोल्ड, दूसरा फोल्ड यहाँ, और ये जो 2.5 इंचेस का मार्क है ये अंदर अंदर से किया, ये ऐसे फोल्ड, ऐसे फोल्ड, क्लिप से जोड़ती हूँ।
और ये साइड, ये दूसरी साइड हम ये zipper साइड में रखेंगे। ये 2.5 इंचेस का जो मार्क है इसके ऊपर हम ऐसे रखेंगे और सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे हमारे ये ये दोनों साइड जॉइंट हुए हैं। यहाँ आप देख सकते हैं ऐसे फोल्ड करके ये बैग रख सकते हैं। इतनी सुंदर सी ये बैग बनी है zipper के साथ। ठीक है, अभी हम इसके अंदर runner डालेंगे। यहाँ से हम ऐसे इसके अंदर हम runner डालेंगे। देखिए यहाँ से हमने runner डाला तो ये दोनों साइड आप देख सकते हैं सुंदर से लॉक हो गए, दोनों एक जैसे हो गए। देखिए runner डालने के बाद ये हमने एक फैब्रिक का पीस लिया है। ये 2.5 इंचेस बाय टू इंचेस का ये हमने पीस लिया। ऐसे हम फोल्ड करेंगे। ये 2.5 इंचेस की साइड है, यहाँ हम सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ सिलाई होने के बाद यहाँ ऐसे क्रॉस में थोड़ा सा फैब्रिक कटिंग कर सकते हैं। इसके बाद हम सीधी साइड करेंगे और यहाँ से एक फोल्ड और दूसरा फोल्ड ऐसे ऊपर आएगा वैसे यहाँ हम सिलाई करेंगे। देखिए ये हमने लॉक किया तो ये बैग हमारी कंप्लीट हो गई। और ये जैसे हम यहाँ तक ओपन करते हैं तो ये बैग पूरी तरह से ये ओपन हो जाती है यहाँ तक। तो अंदर हम अच्छे से सामान भर सकते हैं। इतनी बड़ी ये बैग बनी है। ऐसे आप छोटी बड़ी साइज़ की भी बैग ऐसे बना सकते हैं। देखिए।